तो नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और सिर्फ उम्मीद करने से काम नहीं चलेगा, इसलिए मैं कोसिस भी करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे से रहे हैं, आज की इस एपिसोड में कुछ इसी तरह की जानकरी अभी आपको देने वाला यह जो जानकरी है, वह भारते रेल से भी जुड़ी हुई है, आपकी स्मार्टफोन से भी जुड़ी हुई है, आपकी पैसो से, आपकी बैंक अकाउंट से हर एक चीज़ से जुड़ी हुई है, तो प्लीज मेरे साथ वीडियो में बने रहे हैं, और अगर आप इस चैनल प पताऊंगा, थोड़ा से यहां पर बता दूसके बारे में, बहुत सारे ऐसा अप्लीकेशन अभी गूगल प्ले स्टोर में थे, इस वक्त नहीं है, बहुत सारे ऐसा अप्लीकेशन थे, जो आपकी फैस्बुक एकाउंट को हैक कर सकती थी, या फिर इस से पहले कि अगर हम प्लेट्फोंट नहीं हटा सकता है, और फिर से एक बार कुछ ऐसा अप्लीकेशन के बारे में पता चला है, जो फैस्बुक एकाउंट या सोसल मीडिया एकाउंट या तो फिर बैंक एकाउंट के जानकरिया, दूसरे सर्वर्स के साथ मैं शेयर कर रही थी, ये कौन-कौन इनके बारे में मैं आपको बिल्कूल भी नहीं बताऊंगा, ये खुद आप पता लगाऊंगे कैसे वीडियो के लास्ट में बताने में, उससे पहले बारे से जोड़ी कुछ जानकरियों पर नजट डालते हैं, दोस्ता आपने सुना होगा, सुना नहीं, आपने देखा जर इन फाम फिलप में आपको डेस्टिनेशन एड्रेस जोग वो देना पड़ता है, ये क्यों देना पड़ता है, आप जिस गाड़ी से गुजरे हो, उस गाड़ी में आपके साथ में जो पैसंजर से हैं, यानि कि आपके अगल बगल में लोग बैठे हुएं, उन में से किसी क को कोरोना होती है या तो पला पोसिटिफ हो पाय जाता है तो ऐसे में उसके आसपास के लोगों को क्वारेंटाइन किया जा सहके, पता लगाकर तो सिर्फ कोरोना मरिजु के बारे में पता लगाने के लिए भारत ही ने ये शुरुवात की थी, हलांकि अगर बीच में हम बा आपको यहां रिजवरेशन फॉर्म के उपर में पिन कोड देना जरूरी है पिन कोड अगर आप स्किप कर देते हो देते नहीं हो तो आपकी टीकट बूक नहीं हो पाएगी एक ताजा रिपोर्ट के मुताबिक धनवाद रेवलेशन पर काफी लंबी लाइने लग जाती है क्योंकि लोग यहां पिन कोड लोगों को नहीं पता था बहुत से लोग जो है अनपड थे अनपड होने की बज़े से वो उन्हें अपना पता भी ठीक से पता नहीं था तो ऐसे मैं यहां पर दिक्कतों का सामना बहुत से लोगों को करना पड़ा तो इसलिए मेरी आप से गुजारी से कि आप जब भी काउंटर पर जाओ टिकट बूक कराने के लिए तो अगर आपक सुरू हो चुकी है पिछले एक वीडियो में आप सबसे कहा था और कल भी बहुत सारी ट्रेने सुरू हुई है लेकिन मैं आपको बिल्कुल भी उन ट्रेनों का नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि पूरे भारत से जो है मुझे लोग देखते हैं भारत के बाहर भी कई सारे देस सिस्टम पर जाएं और यहां आप ट्रेनों के लिस्ट भी दी हुई है लेकिन आप इन दोनों जरीयों से पता लगा सकते हैं कि आपकी रूट में जो गाडिया है उनमें जैनरल क्लास वाली जो गाडिया है यानि के लोकल ट्रेने जो है वो शुरू हुई है या नहीं या त आपको 0% इंट्रेस्ट के साथ में लोन जो है 5 लाख रुपए तक की लोन मिलती है साथ में बहुत चारी कैसबेक मिलती है फ्यूल शॉपिंग या तो फिर आप खाना बगरा ओडर कर सकते हो बगरा बगरा बहुत सारी चीज़े जो है यहां से फाइदे की चीज़े जो है में दिखाई गई है लेकिन बहुत सारी हिडेन चार्जेस भी है जो आपको बताया नहीं गया है स्क्रिन पर आप देख सकते हो इसके बारे में ज्यादा जानकरी के लिए जब मैं अंदर गया 5,000 रुपए क्रेडिट का इस्तेमाल करने के लिए मुझे 1.99 का सब्सक्रिप् अब यहां भी ऐसा ही कुछ मामला है मैं कोसिस करूंगा आप लोग के लिए इसके बारे में फुल वीडियो जिसमें की हर एक टर्में कर निशन जो इनकी है वो सारी चीज़े आपको बताओ ताकि लोग जो है लोग कुछ गलत फैमी में लोग ना पड़े देखिए मैं यहा तो एप्लिकेशन को गूगल प्ले को भिवर गूगल प्ले कीया हैुनके नाम मैं आपको नहीं बता हो हुआ है कैब आज मैंगर आपको उनके बारे में बता देता हूं तो एपने होगे तो हो सकता हैं Lexus ना रहूं मैं मतलब हो सकता है लेट से वीडियो अपलोड कर 30 मतलब होता है कि आप मुझे देखना पाओ तो इस चेकर में वह application से आपके phone में रहे जाएंगे मेरी आप से गुजारी से भई कुछ करो ना करो play store में applications को scan जरूर करो पता है आपको काशे करना चलिए बता देता हो application को scan करने के लिए आपको अपनी android device में google play store को open कर लेना है उसके बाद आपको अपनी email id का जो picture लगा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं right side उपर में इस पर आपको click करने है click करने के बाद आपको जाना होगा manage apps and device पर जैसे आप इस पर जाओगे तो यहाँ आप देख सकते तो no harmful apps found इस पर आपको क्लिक करना है scan का एक option मिल जाएगा इस पर आपको click करना है यह scan करके आपको बता देगी कि कौन सी application सही है और कौन सी application आपके लिए सहतमन नहीं है अगर कोई harmful app google play store के जरिये से आपकी phone में आ चुके है गूगल को पता चलने के बाद गूगल ने उसे हटा दिया अपनी प्लेयर से लेकिन गूगल आपकी phone से नहीं हटा सकती है इसलिए आप इसको जब scan करोगे तो यहां पर Google आपको बता देगी कि भाईया इससे जो है हमने हटा दिया है इस से अब आप अपनी phone से भी हटा दो harmful app के जरिये से वह आपको यहा हो सकता है कोई update आई और वह आप तक नहीं पहुंची तो ऐसे में आपको आपकी phone में जो है प्लेय स्टोर तो वह हमें सामें वजुद रहेगा तो यहां चाप उसके बारे में उन application के बारे में पता लगा सकते हो और उनको आराम से हटा सकते हो दोस्तों मुझे लगता है आ